IPL 2024 के सत्रहवें मुकाबले में पंजाब किंग्स ने गुजरात को तीन विकेट से रोमांचक शिकस्त दी। पंजाब की जीत में जिन दो खिलाड़ियों को सबसे बड़ा योगदान रहा उनमें shashank singh के अलावा Ashutosh Sharma का नाम भी शामिल है। पहले शशांक ने मैच बनाया, फिर आशुतोष ने आखिर के ओवरों में 17 गेंदों पर 31 रन कूटकर पंजाब को जीत की दहलीज पर पहुंचा दिया। 29 बॉल पर इकसठ रन ठोककर पंजाब की जीत के हीरो बने शशांक की चर्चा पूरे सोशल मीडिया पर है। लेकिन शायद अगर Ashutosh Sharma का बल्ला नहीं चलता तो पंजाब ये मैच नहीं जीत पाती। 200 रनों के जवाब में पंजाब किंग्स की टीम ने 150 रन पर अपने 6 विकेट खो दिए थे। ये वही टाइम था जब टीम के सभी दिग्गज पवेलियन लौट गए थे। यहाँ से टीम की हार तय लग रही थी, क्योंकि गुजरात के पास अनुभवी बॉलर थे। लेकिन डेब्यू मुकाबले में खेली गई शुभम शर्मा की तूफानी पारी ने सारा माहौल बदल दिया। महज सत्रह गेंद में इकतीस रनों की विस्फोटक पारी से उन्होंने कोहराम मचाया और पंजाब ने हारी हुई बाजी जीत ली। जब आशुतोष आउट हुए तो स्कोर सात विकेट पर एक सौ तिरानवे रन था। इसके बाद बचा हुआ काम शशांक ने पूरा किया। आपको जानकर हैरानी होगी कि Ashutosh Sharma वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज फिफ्टी जमाने के मामले में yuvraj singh को पछाड़ा था। युवराज ने साल 2007 में 20 बॉल पर टी ट्वेंटी की सबसे तेज फिफ्टी ठोककर इतिहास रचा था, लेकिन इस खिलाड़ी ने महज 11 गेंदों पर घरेलू क्रिकेट में ये कमाल किया था। शुभम शर्मा ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी अरुणाचल प्रदेश के खिलाफ ने 11 गेंदों में 50 ठोकी थी। Ashutosh Sharma मध्य प्रदेश के रतलाम से आते हैं। घरेलू क्रिकेट में उन्होंने पहले एमपी के लिए डेब्यू किया, फिर रेलवे की तरफ से खेलने लगे। इंदौर में इस खिलाड़ी ने पढ़ाई लिखाई की और यहीं क्रिकेट के गुर सीखे। वो टीम इंडिया के लिए खेल चुके नमन ओझा के जबरा फैन हैं और उन्हें अपना आदर्श मानते हैं। नमन भी मध्य प्रदेश से आते हैं। बताया जाता है कि नमन ने आशुतोष को यहां तक पहुंचने में काफी मदद भी की है। Ashutosh Sharma दाएं हाथ के बैटिंग ऑलराउंडर है। 25 साल के इस खिलाड़ी ने फर्स्ट क्लास के चार मैचों में दो सौ अड़सठ रन बनाए हैं। लिस्ट ए के सात मैचों में उनके नाम छप्पन रन हैं। टी ट्वेंटी के 16 मैचों में वो एक सौ सत्तानवे की स्ट्राइक रेट से 450 रन बना चुके हैं। इस दौरान उनके बल्ले से 31 छक्के निकले। करियर में एक विकेट भी लिया है।